नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel में स्वागत है। तो दोस्तों, अपने राजस्थान के भूगोल की कड़ी में हमने राजस्थान के खनिजों का अध्ययन किया था। हमारी जो पिछली क्लास थी उसमें हमने लोह धात्विक खनिजों के बारे में अध्ययन किया था और आज हम अध्ययन करेंगे अलौह धात्विक खनिज। कौन से खनिज हैं? अलौह धात्विक खनिजों की चर्चा करेंगे। किसका अध्ययन करेंगे हम? अलौह धात्विक खनिजों का अध्ययन करेंगे। ठीक है, किसका अध्ययन करेंगे? अलौह धात्विक खनिजों का। तो आज हमारा जो टॉपिक रहेगा वो है अलौह धात्विक खनिज। ठीक है, तो अलौह धात्विक खनिज में हम सबसे पहले अपने अध्ययन करेंगे किसके बारे में? एल्यूमिनियम के बारे में। ठीक है, किसके बारे में? सबसे पहले एल्यूमिनियम के बारे में। तो आप हेडिंग डाल लीजिए एल्यूमिनियम। क्या नाम है? एल्यूमिनियम। तो अगर हम एल्यूमिनियम की चर्चा करें तो एल्यूमिनियम जो है ये धरातल पर जो है सर्वाधिक मात्रा में, क्या धरातल पर सर्वाधिक मात्रा में धात्विक अयस्क है। ठीक है, एल्यूमिनियम जो है एक तरह से जो है धातु जो बात करें तो धरातल के ऊपर जो सर्वाधिक मात्रा में धात्विक इसका जो अयस्क है वो पाया जाता है। ठीक है, किससे प्राप्त होता है ये? तो बॉक्साइड से प्राप्त होता है। किससे? बॉक्साइड से प्राप्त होता है। ठीक है, और ये जो बॉक्साइड है, क्या ये जो बॉक्साइड है वो धरातल पर सर्वाधिक मात्रा में किस पर? धरातल पर सर्वाधिक मात्रा में जो धात्विक अयस्क पाया जाता है। ठीक है, सर्वाधिक मात्रा में जो धात्विक अयस्क पाया जाता है वो क्या है? बॉक्साइड है। और इसी बॉक्साइड से जो है क्या प्राप्त किया जाता है? तो एल्यूमिनियम प्राप्त किया जाता है या एल्यूमिनियम धातु प्राप्त की जाती है। जो ये एल्यूमिनियम है, ये एल्यूमिनियम जो है राजस्थान में हाड़ौती के पठार, ठीक है, जो एल्यूमिनियम है ये राजस्थान में कहाँ? राजस्थान में हाड़ौती के पठार, कहाँ पाई जाती है ये? हाड़ौती के पठार। और हाड़ौती के पठार में भी अगर हम बात करें तो ये हाड़ौती के पठार में विशेषतः जो है कोटा क्षेत्र है वहाँ पर, और कौन सी चट्टानों में पाया जाता है? तो ये बेसाल्ट चट्टानों में पाया जाता है। ठीक है, किसमें? बेसाल्ट चट्टानों में पाया जाता है। तो इस तरह से ये जो है प्रमुख रूप से एल्यूमिनियम की बात हुई। एल्यूमिनियम, ठीक है, बॉक्साइट जो है इस अयस्क से प्राप्त होता है और ये धरातल पर पाए जाने वाला सर्वाधिक मात्रा में धात्विक अयस्क है। राजस्थान में हाड़ौती के पठार, कोटा, बेसाल्ट चट्टानों से ये जो है प्राप्त किया जाता है। ठीक है, इसके बाद अगर हम दूसरी बात करें तो दूसरा जो है उसका नाम क्या है? टंगस्टन है। सेकंड जो बात करें, सेकंड का नाम क्या है? टंगस्टन। ठीक है, पहला कौन सा था? एल्यूमिनियम, और सेकंड कौन सा है? टंगस्टन। और राजस्थान में जो टंगस्टन का जो अयस्क है, ठीक है, राजस्थान में टंगस्टन का जो अयस्क है वो बुलफ्रेमाइट पाया जाता है। कौन सा? बुलफ्रेमाइट। राजस्थान में टंगस्टन के अयस्क की बात करें तो कौन सा है? बुलफ्रेमाइट पाया जाता है। ठीक है, अब मतलब दोनों अलग तो नहीं है, फिर भी क्या है कि ये जो है इसमें एक मुख्य विशेषता ये है कि जो टंगस्टन ये है, जो टंगस्टन जो है ये धातु के रूप में, किस रूप में? धातु के रूप में टंगस्टन जो है धातु के रूप में क्या है? अलौह खनिज है। ठीक है, क्या है? धातु के रूप में ये अलौह खनिज है, जबकि अयस्क के रूप में, जबकि जो अयस्क के रूप में जो बुल्फ्रेमाइट है, ठीक है, विशेषतः ये क्या है? एक तरह से लोह खनिज है। दोनों में फर्क ये है। ठीक है, बुल्फ्रेमाइट क्या है? लोह खनिज है, और टंगस्टन धातु के रूप में क्या है? एक तरह से अलौह खनिज है। तो ये दोनों में फर्क है। टंगस्टन धातु के रूप में क्या है? अलौह खनिज है, और ये जो है बुल्फ्रेमाइट जो है ये क्या है कि ये लोह खनिज है इसके रूप में, क्योंकि इससे किस धातु, कौन सी धातु प्राप्त होती है? टंगस्टन प्राप्त होती है। और आपको पता है कि ये अयस्क के रूप में है, तो इसके अंदर टंगस्टन के अलावा भी कुछ अनेक प्रकार के जो है खनिज पाए जाते होंगे। तो इसी आधार पर ये जो है ये क्या है कि लोह खनिज है। ठीक है ना। और राजस्थान के अंदर जो आगे जो बात आती है वो है राजस्थान में टंगस्टन भंडारों की खोज। किसकी? राजस्थान में टंगस्टन भंडारों की खोज।
राजस्थान में टंगस्टन के भंडारों की खोज जो है करता है वो है राजस्थान टंगस्टन विकास निगम लिमिटेड। ठीक है, कौन करता है? राजस्थान टंगस्टन विकास निगम लिमिटेड जो है ये राजस्थान के अंदर टंगस्टन के भंडारों की क्या करता है? खोज करता है। ठीक है, तो इतनी बात आपके समझ में आई गई होगी। और अब बात आती है इसके विभिन्न प्रकार के जो है उत्पादक क्षेत्र कौन-कौन से हैं। भी टंगस्टन का उत्पादन जो है वो राजस्थान में किन-किन क्षेत्रों से होता है, तो अब <laughs> इसके क्या आगे आगे उत्पादक क्षेत्र हैं। ठीक है, किसके हैं उत्पादक क्षेत्र? तो टंगस्टन के। इसमें जो है दो क्षेत्र आपके नागौर के आएंगे, जिसमें नाम आता है एक तो डेगाना, कौन सा? डेगाना, और दूसरा नाम आता है भाकरी। कौन सा है? डेगाना और भाकरी। ठीक है, दोनों के दोनों कहाँ हैं? डेगाना और भाकरी दोनों दोनों कहाँ हैं? मैंने आपको बता ही दिया कौन से क्षेत्र में है या कौन से ज़िले में है, तो नागौर के अंदर है। ठीक है, रेवता, रेवता की पहाड़ी या रावत की पहाड़ी भी मिल सकता है, रेवता या फिर क्या कह सकते हो आप, रावत की पहाड़ी। ठीक है, रेवता या रावत की पहाड़ी ये भी कहाँ है? तो नागौर के अंदर है। ठीक है, इसके बाद में जो है वालदा, कौन सा क्षेत्र? वालदा है, बड़ा बेरा है, कौन सा? वालदा है, बड़ा बेरा है। इसी के साथ साथ आबू रेवदार, कौन सा? आबू रेवदार या आबू रेवदर। ठीक है, ये सारे के सारे जो हैं वो कहाँ हैं? सिरोही के अंदर है। कहाँ है? सिरोही के अंदर है। ठीक है, और यहाँ पर जो है वालदा और जो बड़ा वेरा है, वालदा और बड़ा वेरा जो सिरोही के अंदर है, यहाँ पर क्या होता है? सर्वाधिक उत्पादन होता है। ठीक है, सर्वाधिक उत्पादन होता है। ठीक है, एक क्षेत्र और रह गया आपके जिसका नाम है नाना कराब। कौन सा है? नाना कराब। और जो नाना कराब है ये क्षेत्र कहाँ पड़ता है? नाना कराब तो पाली के अंदर है। ठीक है, नाना कराब क्षेत्र कहाँ है? पाली के अंदर है। ये सारे के सारे इसके क्या है? उत्पादक क्षेत्र हैं, जिसमें नाम आता है आपके डेगाना, भाकरी नागौर के अंदर है, रेवता या रावता की पहाड़ी भी कहाँ है? नागौर में। वालदा, बड़ा बेरा, आबू रेवदार सिरोही के अंदर है। ठीक है, और नाना कराब कहाँ है? पाली के अंदर है। अब बात आती है कि यहाँ पर जो एक प्रश्न आता है, कौन सा बहुत बार पूछा जाता है, एडिशन बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? क्या प्रश्न बन गया?
एडिशन बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? तो ये प्रश्न भी आपके यहाँ पर क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। टंगस्टन की विशेषताओं में कि एडिशन बल्ब का फिलामेंट टंगस्टन का बना होता है, ठीक है। एडिशन बल्ब का जो फिलामेंट है वो किसका बना होता है? टंगस्टन का बना होता है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखना, क्योंकि ये प्रश्न भी इम्पोर्टेंट है, बन सकता है और बहुत बार पूछा भी गया है, ठीक है। अब तीसरा जो है अलौह धात्विक खनिजों में हम तीसरे की बात करें तो तीसरा है जिसका नाम है सोना। तो आप हेडिंग डाल लीजिए नंबर तीन, और नंबर तीन में आता है क्या? सोना, ठीक है। नंबर तीन, नंबर तीन में आता है सोना। तो सोने के बारे में चर्चा करेंगे, जो सोना है उसके बारे में। अब स्वर्ण भंडार या सोना कह सकते हो आप। इसकी जो मुख्य विशेषता आपने पढ़ी होगी या फिर आप जानते ही होंगे कौन सी है, कि सोना प्रकृति में एकमात्र धातु है जो शुद्ध अवस्था में पाई जाती है, ठीक है। भी आपको पता है कि बाकी तो मिक्सचर है, मतलब सोना जो है वो प्रकृति में एकमात्र धातु जो किस रूप में, शुद्ध अवस्था में पाई जाती है, ठीक है, शुद्ध अवस्था में पाई जाती है। प्रकृति में एकमात्र धातु है जो किसमें पाई जाती है, शुद्ध अवस्था में पाई जाती है, ठीक है। और सोने को जो है इसको कठोर करने के लिए इसमें किसकी अशुद्धि मिलाई जाती है? सोने को कठोर करने के लिए किसकी अशुद्धि मिलाई जाती है, यह भी प्रश्न आ सकता है। तांबे की अशुद्धि मिलाई जाती है, ठीक है। ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है। अभी सोने को कठोर करने के लिए किसकी अशुद्धि, तांबे की अशुद्धि मिलाई जाती है, ठीक है। और राजस्थान में स्वर्ण के धातु रेखा भंडार है या नहीं है? स्वर्ण के धातु रेखा भंडार है, ठीक है। राजस्थान में स्वर्ण भंडार की जो खोज है, राजस्थान में स्वर्ण भंडार की जो खोज है, ठीक है, वो किसके द्वारा की जा रही है? तो ऑस्ट्रेलिया की एक कंपनी है जिसका नाम है इंडो गोल्ड कंपनी। क्या नाम है? इंडो गोल्ड कंपनी के द्वारा स्वर्ण भंडारों की खोज क्या है जो है राजस्थान में की जा रही है। या फिर ये जो इंडो गोल्ड कंपनी है ये राजस्थान में स्वर्ण भंडारों की क्या करती है, खोज करती है। और उत्खनन का कार्य, ठीक है, ये खोज करती है। और उत्खनन का कार्य जो है, उत्खनन का कार्य हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड करती है। कौन करती है? हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड करती है। ठीक है, उत्खनन का कार्य तो कौन करती है? हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड। और दूसरा मैंने आपको बता दिया, इसके स्वर्ण भंडारों की जो खोज है वो कौन है? इंडो गोल्ड कंपनी के द्वारा की जाती है। ठीक है, अब इसके बाद में जो है उत्पादक क्षेत्र भी सोने के जो है राजस्थान में जो है उत्पादक जो क्षेत्र हैं, अर्थात कहाँ कहाँ से इसका जो है सोने का उत्पादन राजस्थान में हो सकता है। हो सकता है शब्द मैंने इसलिए बोला है क्योंकि इसका अभी तक शायद व्यावसायिक जो उत्पादन है वो नहीं प्रारंभ हुआ है। ठीक है, सबसे पहला जो है नाम आता है आनंदपुर भूकिया। ठीक है, कौन सा? आनंदपुर भूकिया। दूसरा है जगतपुर भूकिया। कौन सा? जगतपुर भूकिया। तीसरा है तिमारन माता। कौन सा? तिमारन माता। ये जो सारे के सारे ये जो तीनों क्षेत्र हैं वो कौन से जिले के अंदर आते हैं? राजस्थान के बांसवाड़ा जिले के अंदर आते हैं। कौन से जिले में? बांसवाड़ा जिले में। इसके अलावा जो है एक क्षेत्र है राजपुर। कौन सा? राजपुर। और एक है खेड़ा। राजपुर और खेड़ा दोनों के दोनों कहाँ आते हैं? तो दोनों के दोनों उदयपुर के अंदर आते हैं। राजपुर और खेड़ा कहाँ आते हैं? उदयपुर के अंदर आते हैं। ठीक है, तो ये तो हो गया अपना किसके बारे में, सोना भी इसके बारे में हमने पढ़ ही लिया। अब जो अगला है या हम जिसका अब आगे हम अध्ययन करेंगे उसका नाम है सीसा जस्ता। ठीक है, चौथा जो है, चौथा अलौह धात्विक जो है उसका नाम है सीसा जस्ता। ठीक है, क्या नाम है? सीसा जस्ता। ठीक है, सीसा और जस्ता दोनों एक साथ ही निकलती हैं, इसीलिए इनको क्या कहा जाता है? जुड़वा खनिज कहा जाता है। पहली बात तो जुड़वा खनिज क्यों? क्योंकि दोनों के दोनों जो है एक साथ ही निकलते हैं, इसीलिए इनको क्या कहा गया है? जुड़वा खनिज कहा जाता है। सीसा और जस्ता एक साथ निकलते हैं, जिससे इनको जुड़वा खनिज की संज्ञा दी गई है। ठीक है, और राजस्थान में जो शीशे का अयस्क है, इंपॉर्टेंट बात, राजस्थान में शीशे का अयस्क जो है, तो आप यहाँ पर लिख लीजिए, राजस्थान में सीसे का अयस्क। राजस्थान में जो सीसे का अयस्क है उसका नाम है गैलेना, कौन सा? Galena lead sulphide. राजस्थान में जो सीसे का अयस्क है उसका नाम क्या है? Galena lead sulphide. ये राजस्थान में क्या है? सीसे का अयस्क है, ठीक है। अब सीसा जस्ता का उत्पादन तो एक साथ होता ही होता है, ठीक है। इसके उत्पादन के या उत्पाद के साथ साथ एक सीसा जस्ता जो उत्पाद है इसके उत्पाद के साथ साथ एक उप उत्पाद और निकलता है। क्या निकलता है? उप उत्पाद जो है वो उप उत्पाद के रूप में एक चीज़ और निकलती है, ठीक है। और इसमें जो निकलती है उसका नाम क्या है आपके? कैडमियम। क्या नाम है? कैडमियम, ठीक है। उप उत्पाद के रूप में कैडमियम निकलता है। सीसा जस्ता, सीसा जस्ता के साथ साथ एक चीज़ और निकलती है उसका नाम क्या है? चांदी। उत्पाद के रूप में एक और क्या निकलती है? उत्पाद के रूप में बात करें तो क्या निकलती है? चांदी। और उप उत्पाद के रूप में इसके साथ साथ और किसका उत्पादन होता है तो वो कौन है? कैडमियम, ठीक है। और अब अगला जो प्रश्न आता है वो कौन सा है? प्रश्न ये है, कैडमियम जानते हो? कैडमियम, कैडमियम क्या होता है? ठीक है, इसका जो उपयोग है परमाणु, परमाणु जो है परमाणु में किया जाता है, या फिर कह सकते हो परमाणु रूप से उपयोग किया जाता है इसका, परमाणु उपयोग होता है इसका, ठीक है। कैडमियम का परमाणु उपयोग होता है, ठीक है। तो ये कैडमियम और एशिया की जो सबसे बड़ी सीसा जस्ता की खान है, प्रश्न क्या है? चांदी की नहीं पूछ रहा, एशिया की सबसे बड़ी सीसा जस्ता की खान है। एशिया की जो सबसे बड़ी सीसा जस्ता की खान है वो कौन सी है? देवारी। और देवारी कहाँ है? उदयपुर। देवारी कहाँ है? उदयपुर। ये एशिया की सबसे बड़ी क्या है? सीसा जस्ता की खान है, ठीक है। और यहाँ देवारी उदयपुर में जो है किसके द्वारा? हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड के द्वारा जो है कारखाना स्थापित किया गया है, ठीक है। अब बात आती है कि ये जो सीसा जस्ता है पहले नहीं था, वर्तमान में कब? वर्तमान में जो है राजस्थान का एकाधिकार वाला जो है खनिज है, ये ध्यान रखना। सीसा जस्ता जो है वर्तमान में राजस्थान का एकाधिकार वाला खनिज, वर्तमान में राजस्थान का एकाधिकार, ठीक है, या सीसा जस्ता का वर्तमान में राजस्थान का क्या है? एकाधिकार है। वर्तमान में है एकाधिकार, पहले नहीं था, अभी इसका एकाधि, इस पर एकाधिकार, एकाधिकार मतलब इसका उत्पादन जो है व्यावसायिक रूप से इसका उत्पादन जो है वो कहाँ से होता है? अपने राजस्थान से होता है, ठीक है। और राजस्थान के अंदर इसके बाद आगे की बात करें तो राजस्थान में जस्ता चलाने के तीन संयंत्र है, ये भी ध्यान रखना। राजस्थान में, राजस्थान में जस्ता चलाने के तीन संयंत्र है। कितने संयंत्र है राजस्थान में जस्ता चलाने के? तो राजस्थान में जस्ता चलाने के तीन संयंत्र है, जिसमें सबसे पहला जो नाम आता है देवारी में है। पहला कहाँ है? देवारी। और देवारी आपको पता ही है कहाँ है, उदयपुर में है देवारी, ठीक है। पहला संयंत्र देवारी में है। दूसरा जो संयंत्र है वो चंदेरिया, कहाँ? चांदेरिया या चंदेरिया, चंदेरिया जो है वो कहाँ है? चित्तौड़ में है। और तीसरा जो है वो राजपुर दरीबा राजसमंद में है। तीसरा कहाँ है? राजपुर दरीबा। और राजपुर दरीबा जो है वो कहाँ है? तो राजसमंद में है। राजपुर दरीबा कहाँ है? ठीक है, राजसमंद में। और जस्ते का प्रयोग फोटोवोल्टिक सेल बनाने में किया जाता है, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। इस जस्ते का जो प्रयोग है, प्रयोग फोटोवोल्टिक सेल बनाने में, फोटोवोल्टिक सेल बनाने में, ठीक है। इसका जो जस्ते का प्रयोग जो है वो किस में किया जाता है? फोटोवोल्टिक सेल बनाने में किया जाता है। किसका प्रयोग की बात करें हम? तो जस्ते के प्रयोग की बात करें हैं, ठीक है। फोटोवोल्टिक सेल बनाने में किया जाता है। अब इनके जो उत्पादन क्षेत्र है उसकी चर्चा करेंगे, तो आप हेडिंग डाल लीजिए, उत्पादक क्षेत्र क्या है? उत्पादक क्षेत्र, अर्थात इनका जो उत्पादन है कहाँ कहाँ से होता है, ठीक है। पहला जो है कौन सी खान है? जावर। और जावर कहाँ है? उदयपुर, ठीक है। सबसे बड़ी खान जरूर है, चांदी की है ये जावर उदयपुर में, ठीक है। इसके बाद में जो आता है राजपुर दरीबा, ये कहाँ है? राजसमंद में है। राजपुर दरीबा कहाँ है? राजसमंद में है। और वर्तमान में सर्वाधिक उत्पादन यहाँ से होता है। वर्तमान में सर्वाधिक क्या होता है यहाँ से उत्पादन, ठीक है। वर्तमान में जो है सर्वाधिक उत्पादन जो है कहाँ से होता है? राजपुर दरीबा से होता है, ठीक है। इसके साथ साथ रामपुरा अंगूचा का नाम भी सुना होगा आपने, रामपुरा अंगूचा भीलवाड़ा, ठीक है। रामपुरा अंगूचा कहाँ है? भीलवाड़ा है। इसी के साथ साथ चौथ का बरवाड़ा, कौन सा? चौथ का बरवाड़ा, और ये बहुत बार पूछा जाता है भाई, सवाई माधोपुर, ठीक है। चौथ का बरवाड़ा कहाँ है? सवाई माधोपुर। और इसके साथ साथ एक क्षेत्र और याद रख लेना, याद रखो तो, जिसका नाम है गुढ़ा किशोरीदास। कौन सा? गुढ़ा किशोरीदास। और गुढ़ा किशोरीदास जो है वो कहाँ है? अलवर के अंदर है, ठीक है। गुढ़ा किशोरीदास कहाँ है? अलवर के अंदर है। तो ये इसके प्रमुख जो है वो क्या है? उत्पादक क्षेत्र हैं। किसके प्रमुख उत्पादक क्षेत्र किसके आ जाएंगे आपके? सीसा जस्ता के। अब सीसा जस्ता के साथ जो उत्पादन के रूप में निकलता है या उत्पाद के रूप में जो सीसा जस्ता के साथ निकलता है, हेडिंग डाल लीजिए आप। किसकी चर्चा करेंगे अब हम? चांदी की। किसकी चर्चा करेंगे? तो इसके बाद में जो आपके आता है कौन से नंबर का? पांचवें नंबर पर है, जिसका नाम क्या है? चांदी, ठीक है। कौन सा आएगा अब? चांदी। तो चांदी की अगर हम बात करें तो पहली बात तो यहाँ पर यही आती है चांदी की कि प्रकृति में पाई जाने वाली जो है चांदी जो है प्रकृति में पाई जाने वाली क्या है? मिश्रित खनिज है। प्रकृति में पाई जाने वाली मिश्रित खनिज कौन से? चांदी है। प्रकृति में पाई जाने वाली क्या है? मिश्रित खनिज कौन सी है? चांदी है, ठीक है। और चांदी जो है विद्युत की क्या है? सर्वश्रेष्ठ सुचालक है, ठीक है। विद्युत की सर्वश्रेष्ठ सुचालक, ठीक है। कौन से है? चांदी है, ठीक है। और राजस्थान में जो जावर में चांदी की खान है, कहाँ? जावर में जो है चांदी की खान जो है, राजस्थान में जावर में जो चांदी की खान है, इसकी खोज लगभग तेरह सौ चौरासी ईस्वी में, कब? तेरह सौ चौरासी ईस्वी में राणा लाखा के समय हुई थी।
ठीक है, तेरह सौ चौरासी ईस्वी में राणा लाखा के समय में हुई थी। किसकी खोज? चांदी जो है जावर स्थित जो चांदी की खान है उसकी खोज। अब इसके बाद में जो महत्वपूर्ण बात यहाँ आती है वो यह है कि अब उत्पादक क्षेत्रीय लगभग तो जहाँ सीसा जस्ता होगा वहाँ पर क्या होगी? चांदी अवश्य ही होगी। उत्पादक क्षेत्र, उत्पादक क्षेत्र में कौन कौन सा आ जाएगा? जावर है, वही नाम आ जाएंगे लगभग। राजपुर दरीगा दरीबा, ठीक है, राजपुर दरीबा कहाँ है? पढ़ाई अपने राजसमंद के अंदर है, ठीक है। रामपुर अंगूचा, कौन सा? रामपुर अंगूचा, ये भी हमने पढ़ लिया, कहाँ है? भीलवाड़ा में। तो यही क्षेत्र आ जाएंगे सारे के सारे, ठीक है ना। तो <clears throat> जावर में चांदी की खान जो है वो तेरह सौ चौरासी ईस्वी में राणा लाखा के समय में मिली थी और विद्युत की सर्वश्रेष्ठ क्या है? सुचालक है, और ये एक प्रकृति में मिश्रित खनिज के रूप में पाई जाती है, ठीक है। अब इसके बाद में अपने एक और पढ़ लेते हैं जिसका नाम है तांबा। क्या नाम है? तांबा। तो आप हेडिंग डाल दीजिए तांबा। अगला जो हमारा जो खनिज रहेगा उसका नाम क्या है? तांबा। तो अब हम चर्चा करेंगे किसके बारे में? तांबा। तांबा जो है, पहली बात तो यही आती कि मानव ने जो सर्वप्रथम धातु के रूप में किसका प्रयोग किया था, ठीक है, मानव ने सर्वप्रथम धातु के रूप में किसका प्रयोग किया था? किसका? तांबे का प्रयोग किया था। मानव ने सर्वप्रथम धातु के रूप में किसका प्रयोग किया था? तांबे का, ठीक है। और ये भी जो है तांबा जो है वो किसमें? धारवाड़ क्रम की चट्टानों में पाए जाते हैं, ठीक है। तांबा जो है वो कहाँ? धारवाड़ क्रम की क्या है? चट्टानों में पाए जाते हैं। और राजस्थान में जो तांबे का अयस्क है वो कौन सा है? कॉपर पायराटीस, ठीक है। राजस्थान में तांबे का जो अयस्क है वो कौन सा है? तो कॉपर पायराटीस। कौन सा है? राजस्थान में तांबे का जो अयस्क है वो कौन सा है? कॉपर पायराटीस है। ये राजस्थान में क्या है? तांबे का अयस्क है, ठीक है। अब थोड़ी सी भारत की बात कर लेते हैं। एक तो बात है भारत में तांबे की सबसे बड़ी खान जो है, भारत में तांबे की सबसे बड़ी खान, ठीक है, वो कौन सी है? खेतड़ी है। खेतड़ी कहाँ है? झुंझुनू, और यहाँ भारत सरकार के द्वारा, कहाँ, खेतड़ी झुंझुनू में भारत सरकार के द्वारा उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में किसके सहयोग से, किस देश के सहयोग से, अमेरिका के सहयोग से, उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में अमेरिका के सहयोग से हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड की स्थापना की गई थी, ठीक है ना। खेतड़ी के अंदर उन्नीस सौ सड़सठ में अमेरिका के सहयोग से हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड की क्या की गई थी, स्थापना की गई थी। और भारत में ये क्या है, सबसे बड़ी खान है, ठीक है। तांबा भंडारण में अगर हम देखें, किसमें, तांबा भंडारण में, तो बात आती है तांबा भंडारण में, तो राजस्थान का क्या है, भारत में प्रथम स्थान है। तांबा भंडारण में राजस्थान का भारत में क्या है, प्रथम स्थान है, ठीक है। तांबा भंडारण में राजस्थान का भारत में क्या है, प्रथम स्थान है। और अगर उत्पादन में देखें, किसमें, उत्पादन में, ठीक है, उत्पादन की बात कर रहा हूं मैं, उत्पादन में राजस्थान का भारत में एमपी के बाद दूसरा स्थान है, ठीक है। उत्पादन में बात करें तो राजस्थान का भारत में एमपी के बाद कौन सा स्थान है, दूसरा स्थान है, ठीक है। और ये जो खेतड़ी स्थित जो तांबे की खान है वो आपको पता ही है कि कौन सी सभ्यता की देन है, जो सीकर के अंदर है, गणेश्वर सभ्यता की देन है, ठीक है, जहाँ से पूरे सिंधु घाटी सभ्यता में तांबा जो है वो क्या किया जाता था, निर्यात किया जाता था। अब बात आते हैं इसकी उत्पादक क्षेत्र की, भी तांबा के जो प्रमुख उत्पादक क्षेत्र हैं वो कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहला जो है उसका नाम है खेतड़ी, और खेतड़ी कहाँ है, तो झुंझुनू के अंदर है, ठीक है। इसके बाद में खोदरीबा, खोदरीबा, ये एक साथ ही प्रश्न पूछे जाते हैं, एक साथ इनके नाम दे दिए जाते हैं और किस खान के लिए प्रसिद्ध है, सीधे प्रश्न आ सकते हैं आपके, ठीक है। अलवर, खोदरीबा अलवर। बिद्दासर कौन सा है, बिद्दासर, और बिद्दासर कहाँ है, तो बिद्दासर है चूरू के अंदर, ठीक है। बिद्दासर कहाँ है, चूरू के अंदर। इसके बाद है मीरा का नांगल, मीरा का नांगल क्षेत्र जो है ये कहाँ है, सीकर के अंदर है। मीरा का नांगल क्षेत्र कहाँ है, सीकर के अंदर है। इसके बाद है बनने वालों की ढाणी, किसकी, बनने वालों की ढाणी, ये भी कहाँ है, तो ये भी सीकर के अंदर है। इसके बाद में दो तीन क्षेत्र और है, एक तो नाम सुना होगा आपने अंजनी क्षेत्र, ठीक है, कौन सा? अंजनी है, सलूम्बर है, ठीक है, ये कहाँ है दोनों के दोनों? तो दोनों के दोनों कहाँ हैं? उदयपुर में है। और एक रह गया आपके कौन सा? रेल मगरा, और रेल मगरा क्षेत्र भी जो है वो कहाँ है? उदयपुर के अंदर है। तो ये सारे के सारे जो हैं वो तांबे के क्या हैं? उत्पादन क्षेत्र हैं। सारे के सारे तांबे के क्या हैं? उत्पादक क्षेत्र हैं। तो दोस्तों आज के लिए अपने इतना ही, बाकी करेंगे अपनी अगली क्लास के अंदर। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके हमें बताइए कि आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा। तो आज हमने जो है प्रमुख जो प्रमुख आपके अलौह धात्विक खनिज हैं उनके बारे में हमने क्या की थी, चर्चा की थी, ठीक है। प्रमुख अलौह धात्विक में अब एक अपने जो मुख्यतः आणविक खनिजों की चर्चा करेंगे वो अपनी अगली क्लास में करेंगे। तो आज के लिए हम इतना ही, बाकी करेंगे अपनी अगली क्लास में। तो तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।